आप CAA पर आपको अकल आई या नहीं आई?
मैं भी नहीं मानता हूं।
CAA पर अकल आई या नहीं आई?
अमन जी, अमन जी, अमन जी, कोई भी हिंदू के ऊपर अत्याचार, कोई धर्म का व्यक्ति, कोई भी किसी देश में अत्याचार करेगा तो कोई भी नहीं मानेगा, मैं नहीं मानूंगा, कोई नहीं मानेगा।
अरे कोई नहीं पता है क्या धर्म है, इस्लामिक कट्टरपंथी हैं।
वो कट्टरपंथी हो, जो भी हो, मुस्लिम हो, जो भी हो, हिंदू के ऊपर, हिंदू के ऊपर ऊपर अत्याचार क्यों होगा?
कोई कोई ये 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 कोई कोई कुछ नहीं, इस्लामिक कट्टरपंथी हैं। दीजिए कवर फायर, बचाइए उनको।
मैं तो डायरेक्ट कह रहा हूं, आप मैं कोई हिंदू, कोई हिंदू मुसलमानों के ऊपर अत्याचार, कोई दलित के ऊपर अत्याचार करेगा, ये तो बिल्कुल ठीक बात नहीं है।
चलिए इतना ज्ञान नहीं है, सीधा बताइए इनको बसाना चाहिए यहां पर। आप CAA के साथ हैं अब आप, क्योंकि बंगाली हिंदू भाइयों का सवाल है, आपके बंगाली भाइयों का सवाल है, इनको बसाना चाहिए यहां पर, इनको बसाना चाहिए यहां पर, हाँ या ना?
मैं आपको कह रहा हूँ, ये बांग्लादेश में जो हुआ वो ठीक नहीं हुआ, फिर मैं कह रहा हूँ।
CAA पर अक्कल आई है? आवाज पहुंच रही है? CAA पर अक्कल आई है?
अमन जी, मैं, आप, मैं, मेरा बात आप नहीं सुन रहे आप।
मैं नहीं सुनूंगा, मैं हिंदू भाइयों की बात सुनूंगा।
मैं जो, मैं, मैं बिल्कुल, मैं भी सुनूंगा, मैं भी, मैं भी सुनूंगा, मैं भी सुनना चाहता हूं, मैं, मैं भी आपका बात सुनना चाहता हूं और पूरे देश को आपके माध्यम से, आपके News18 इंडिया के माध्यम से मैं चैनल नहीं, CAA का बात अलग है, CAA जब सिटीजन अमेंडमेंट नहीं, सीए, सीए, CAA का बात अलग है, CAA का बात अलग है।
आप लोग इस्लामिक, आप आप कौन सी बात सुनाना चाह रहे हैं मुझे पता है। इनको आना चाहिए यहां पर, इनको बसाना चाहिए, इनको बसाना चाहिए यहां पर, इनको बसाना चाहिए यहां पर। CAA पर अक्कल आई है? CAA पर अक्कल आई है? यही बात है, CAA की बात अलग नहीं है। चलिए आपको पढ़ा देते हैं थोड़ा सा, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पढ़ा दूं मैं आपको।
एक्ट और पहले था बिल, पहले था बिल, बाद में हुआ एक्ट।
धार्मिक रूप से जिन जिनको प्रताड़ित किया गया है, रिलीजियस प्रोसिक्यूशन होता है, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, हिंदू, सिख, उन लोगों को यहां पर नागरिकता दी जाए।
एक्ट जब हुआ, एक्ट जब हुआ, एक्ट में क्या लिखा है?
यहां आप लोग विरोध कर रहे थे उसका।
अमन जी, अमन जी, अमन जी, अमन जी,
तारिक फतेह साहब इनको थोड़ा समझाइए। तारिक फतेह हो गया, सुन लीजिए, सुन लीजिए एक बार, सुन लीजिए, सुन लीजिए। बादल देवनाथ, बादल जी गरजना था ना अगर आपको, तो फिर इन इस्लामिक कट्टरपंथियों पर गरजिए। आपके बंगाली भाइयों का वहां पर दमन किया जा रहा है, खुलकर बोलिए क्या हाल कर रहे हैं वहां पर, और आप लोग इनको यहां नागरिकता देने का विरोध करते हैं। तारिक फतेह साहब, कराची से लेकर काबुल तक और अब ढाका तक, हिंदुओं के लिए तो कुछ है ही नहीं ना।
देखिए
फिर हम लोग यहां रेड कारपेट welcome देते रहते हैं, आइए बसिए, धर्मशाला है, हम तुम्हें शरण देंगे, तुम हमें शरिया दो।
देखिए भाई, एक दुख की बात यह है कि पूरी इस्लामिक दुनिया में बांग्लादेश वाहिद मुस्लिम कंट्री है जहाँ पे पाबंदी है ये इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस की। लेकिन ये तमाम जो एक्सट्रीमिज्म है ये बांग्लादेश में आ रहा है, तबलीगी जमात, जमात इस्लामी और ये तमाम Indian, नॉर्थ Indian बेस्ड जो अ, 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 लोग हैं, और इसमें आप पाकिस्तान का हाथ अलग नहीं रख सकते। ये पुराना टेंट ट्रक केस एक ज़माने का था, वो उसको फॉलो करिए। ये शरारत की जा रही है दो वजह से कि हिंदुस्तान और बांग्लादेश के बीच में जो ताल्लुकात हैं, एक तो वो ख़राब हो। ये जो बात है कि किसी हिंदू को पनाह हिंदुस्तान में मिलनी चाहिए, मैं सौ फीसद अग्री करता हूँ CAA से, क्योंकि मसला दूर की बात का नहीं है।
बिल्कुल।
आज आप सोचिए कि मेरी एक फैमिली है, वो यहाँ बैठी हुई है और उनको कहा जाता है कि निकल जाएं कनाडा से सारे लोग जो ईसाई नहीं है, तो मुझे कहीं तो जाना पड़ेगा ना, या मैं मर जाऊं। तो जो हिंदू पाकिस्तान में है या बांग्लादेश में है, वो अंदर के जो बहस है उसको अलग रख के उनका बुनियादी हक है कि वो भारत में, हिंदुस्तान में उनको जगह मिले। ये ना हो कि वो लोग जो हिंदुस्तान से नफरत करते हों उनको तो हम हाथ उठा उठा के रोहिंग्या रेफ्यूजीज को यहाँ ला के और वो बम्बई में और कहाँ कहाँ तमाशे करें, अटैक करें नेशनल मेमोरियल्स को, वो एक्सेप्टेबल है हमारे अनफॉर्चुनेटली जो लेफ्ट पे यार दोस्त हैं जो अपने आप को लिबरल समझते हैं। लेकिन जिनके साथ जुल्म हुआ है पिछले एक दिन के अंदर आप देखिए कि वो फेसबुक के ऊपर एक तस्वीर ये डाल देनी कि साहब मंदिर के अंदर कुरान पढ़ा था। आप ये भी तो सोचिए कि कुरान अगर हटा दें तब दंगा, कुरान रख दें तब दंगा। तो ये कौन करा रहा है सर? ये जो सोच है आपके देवबंद की, इसको बंद कराइए। ये तो हिंदुस्तान के अंदर है। आप मैं मैं तो सोच नहीं सकता हूं कि अगर एक मंदिर में किसी ने कुरान रखा है तो इससे मुसलमानों को क्या तकलीफ है? क्योंकि हम तो हर वक्त कहते हैं हमारा हर मुसलमान का काम है दावत दें इस्लाम का। अरे जिसने भी कुरान वहां रखा मंदिर के अंदर जाके, दूसरे कैसे किसी हिंदू को मारने पे तैयार हो गया बा कि वहां क्यों रखा।
तीन तीन मार दिए।
और आप आप जुल्म तो देखिए कि नाम ना रखे तो मारे जाएंगे, रखे तो मारे जाएंगे।